आज पढ़ेंगे औषधि उद्योग में सूक्ष्म जीवों की भूमिका या सूक्ष्म जीवों का महत्व। सूक्ष्म जीवों या इनसे उत्पादित पदार्थों का औषधि के रूप में भी उपयोग किया जाता है। अलेक्जेंडर फ्लेमिंग नामक वैज्ञानिक ने 1928 में पेनिसिलियम नोटेटम नामक कवक से पेनिसिलिन नामक एल, एक एंटीबायोटिक को पृथक किया था। एंटीबायोटिक का मतलब है प्रतिजैविक। एंटीबायोटिक ऐसे पदार्थ होते हैं जो रोग उत्पन्न करने वाले सूक्ष्म जीवों की वृद्धि और उनकी उपापचयी क्रियाओं को रोकते हैं। आखिरी में ये उन्हें नष्ट भी कर देते हैं। स्ट्रेप्टोमाइसिन, ऑरियोमाइसिन, टेरामाइसिन, ये कॉमन नेम है, आप लोगों ने सुने होंगे। तो ये एक विशेष प्रकार के एंटीबायोटिक ही हैं जो जीवाणुओं द्वारा उत्पन्न न्यूमोनिया, डिप्थीरिया, तपेदिक, टाइफाइड आदि घातक रोगों में लाभदायक सिद्ध होते हैं। कुछ जीवाणुओं के एंटीजन्स से विभिन्न रोगों जैसे चेचक, हैजा आदि रोगों के वैक्सीन भी तैयार किए जाते हैं। अब हम समझते हैं कुछ विशिष्ट प्रतिजैविक अर्थात एंटीबायोटिक जिन्हें जीवाणुओं से तैयार किया गया है, जैसे कि स्ट्रेप्टोमाइसिन नामक प्रतिजैविक। इसे स्ट्रेप्टोमाइसीज ग्रीसियस नामक जीवाणु से बनाया गया है। क्लोरोमाइसिटीन, इसे स्ट्रेप्टोमाइसीज वेनेजुएली नामक जीवाणु से तैयार किया गया है। टेरामाइसिन, इस प्रतिजैविक को स्ट्रेप्टोमाइसीज रिमोसस नामक जीवाणु से बनाया गया है। अब समझते हैं कुछ ऐसे प्रतिजैविक जिनका निर्माण कवकों द्वारा हुआ है। ये प्रतिजैविक औषधि का भी कार्य करते हैं, जैसे सबसे महत्वपूर्ण पेनिसिलिन। पेनिसिलिन को पेनिसिलियम नोटेटम नामक कवक से तैयार किया गया था पहली बार, और परीक्षा में भी ये प्रश्न पूछा गया है कि पेनिसिलिन को तैयार करने वाली या पेनिसिलिन को औद्योगिक स्तर पर किस कवक से तैयार किया जाता है। तो आप याद रखें कि पेनिसिलियम नोटेटम कवक से तो इसे खोजा गया था, लेकिन औद्योगिक स्तर पर इसका निर्माण पेनिसिलियम क्राइसोजिनम नामक कवक से किया जाता है। तो दो जातियां हैं जो पेनिसिलिन तैयार करती हैं, जैसे पेनिसिलियम नोटेटम और पेनिसिलियम क्राइसोजिनम। इसके बाद है क्लेविसिन। क्लेविसिन जो औषधि है इसे एस्परजिलस क्लेवेटस नामक कवक से प्राप्त किया जाता है। अगली औषधि का नाम है इरगोट। इरगोट औषधि को क्लेविसेप्स परप्यूरिया नामक कवक से प्राप्त किया जाता है।